प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नतीजा आपके सामने हैं बीजेपी के प्रत्याशी अमनगिरी ने सपा प्रत्याशी विनेतिवारी को भारी अंतर से चुनावी दंगल में परास्त कर दिया मनाओ खुशियां बजाओ नगाले जीत कर आ गए हैं धुरंदर हमारे गोला गोकरनाग की जनता बीजेपी प्रत्याशी अमनगिरी की जीत से काफी खुश दिखाई दे रही है हर तरफ खुशी का महौल है सुबा से ही बीजेपी कारे करताओं और अमनगिरी के समर्थकों में काफी उत्सा दिखाई दे रहा था मानो वो पहले से ही आश्वस्त थे कि उन्हें कोई हरा नहीं सकता मालूम हो कि गोला गोकरनाच सीट से पांच बार के विधायक रहे अर्विन गिरी के निधन के बाद ये सीट खाली हो गई थी जिसके बाद उनकी राजनीतिक विरासत सम्हालने के लिए भाश्पा ने उनके बेटे अमनगिरी को ही जिम्मेदारी दी थी जब जिम्मेदारी दी गई तो उनके बेटे ने दोनों हातों से जिम्मेदारी को लिया और चुनाओ जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी लखीम पूर के गोला उप्चुनाओं में भारती जन्ता पार्टी के पत्यासी अमनगिरी ने रिकार्ड मतों के साथ जीत हासिल की है वहीं अगर बात की जाए समझवादी पार्टी के उमिद्वार विने तिवारी फिर एक बार विधान्सवा चुनाओं के साथ उप्चुनाओं में भी उन्हें हार का सामना करना परा है वहीं अगर देखें तो समझवादी पाइटी इस चुनाओ में महज आरोप अप त्यारोप खेलती रही मगर भारती जनता पाइटी के कारे करता और पदाधिकारी चुनाओ को जीतने के लिए पूरा अपना दमखम लगाए नजर आए जिसका नतीजा है कि आज भारती जनता पाइटी के प्रत्यासी अमनगीरी अपने पिता के विकार्ड मतों से जीतने के विकार्ड को तोर कर अलगभग 34,000 वोटों से समझवादी पाइटी के पुमिजवार विनतिवारी को करीश्टिकस दिये हैं गोला के रण में भाषपा के अमनगीरी ने सपा प्रत्याशी विनतिवारी को बड़े अंतर से इस उपचुनाव में चारो खाने चित कर दिया है उन्होंने सपा प्रत्याशी को 33,000 वोटों के बड़े अंतर से गोला के रण में धूल चटा दी है कि पिता जी गिजीत है उनिी का इलक्षन था उनिस आलेक्शन है और हमेशा से उन्होंने जब भी इलेक्शन रहा हमेशा चनाव में वोटों में उन्होंकी बढ़ोत्री वीडिया और इस बार वश्बड़े इन पूर युवारी नहीं को नहीं नहीं इट कर्यार औक्श्ण यह माननी अर्विन गरी सुर्गी अर्विन गरी की सच्ची सद्धान्जली है और गोला जंता की यह जीत है अपने बैया ने जो काम किये थे और भाईचारा किया था एक हिनारा भाईचारा उसी पर यह चुनाव लड़ा गिया है और सभी मद्दावताओं को हम आदिरिक बाद देते हैं भाजपा जहां एक तरफ एक-एक सीट को जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देती है तो वहीं विपक्ष आरोपों के बहाने केवल अपनी बगले जाकता रह जाता है जी हां चुनाव से पहले जहां घर बैठे सपा प्रमुक्त अखलेश यादों उन्हों ने भाजपा पर ये आरोप लगाया था कि वो यादो पुलिस कर्मियों को वहां से चुटी पर बेज रहे हैं तो वहीं इन सारे आरोपों को इतर रख सीयम योगी खुद गोला की रण में कूद गए थे और वहां जाकर जन सभाय की थी उन्होंने वहीं से अखलेश के आरोपों को जवाब देते हुए कहा था कि सपा ने पहले से ही हार मालनी हैं और नतीजा भी कुछ ऐसी ही तस्वीर बया कर रहा है खैर इस हार से भी अगर समाजवादी पार्टी ने सबक नहीं लिया तो हाल ही में होने वाले मैंगपुरी रामपुर की विरासत सीटों को भी गवाना पड़ जाएगा और पूट 10 प्राइम टीवी खास रिपोर्ट में इतना ही देजुना की तमाम खबर के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार बॉलिवूड से लेकर बॉलिवूड तर एक्टर से लेकर सिंगर तर फिल्म जगत की हर चटपटी खबरों से आपको कराएंगे रूबरू पहले परते की अंदुरूनी बातों पर होगी गौसे देखिए बॉलिवूड मसाला सिर्फ प्राइम टीवी पर पहुंचेंगे हम वहाँ जहां हर खबर दवाई जाती है दिखाएंगे वो जो आपकी नजोरों से रहता है उजहर पहुंचेंगे हर जिले के कोने कोने तर जिले की हर खबर से आपको कराएंगे रूबरू ख़वरों में रफ्तार बेखाफ अंदाज प्रदेश में बनेंगे आपकी आवाज